हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे mutton korma recipe, बहुत ही टेस्टी, मज़ेदार, बिल्कुल आसान तरीके से बनाएंगे कम टाइम में। चलिए शुरू करते हैं कैसे बनाना है। बिल्कुल गला हुआ बनाया है मैंने, गोश्त बिल्कुल गल गया है। मैंने लिया है हाफ़ के जी mutton. Mutton को साफ़ धो लिया है। चार प्याज को छील के धो के रफली चॉप कर लेंगे। चार प्याज को मैंने ग्राइंड कर लिया है। कुछ खड़े मसाले लिए हैं, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, तेज़पत्ता, दालचीनी की लकड़ी। गैस पे कुकर चढ़ाएंगे, तेल डालेंगे, तेल को अच्छे से गर्म करेंगे। तेल गर्म हो जाए उसके बाद खड़े मसाले डालेंगे। मसाला थोड़ा चटकने लगे, फ्राई हो जाए, उसके बाद चॉप की हुई प्याज डालेंगे। चलाते हुए फ्राई करेंगे। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे लो फ्लेम पे। मीडियम फ्लेम पे प्याज को फ्राई करेंगे। प्याज फ्राई हो गई है। एक छोटा बाउल मैंने लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट, इसको डालेंगे कुकर में, डाल के चला के फ्राई कर लेंगे, चलाते हुए भूनेंगे। अब कुछ मसाले ऐड करेंगे। टू टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून गरम मसाला, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून कश्मीरी मिर्च पाउडर। मसाला डाल के अच्छे से चलाएंगे, चलाते हुए भून लेंगे लो फ्लेम पे। अब mutton डालेंगे कुकर में, नमक डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग, चलाते हुए भून लेंगे। मसाला और गोश्त को एक साथ भूनेंगे चलाते हुए। मसाले और गोश्त को तब तक भूनेंगे जब तक इसमें से तेल अलग हो जाए गोश्त और मसाले से। चार हरी मिर्च को बीच से काट के डालेंगे। गोश्त अच्छे से भुन गया है, मसाला भी थोड़ा और भून लेते हैं।
लो फ्लेम पे ढक्कन ढक के 10 मिनट पकाएंगे। इससे गोश्त बहुत अच्छा बनता है, मसाला भी अच्छे से भुन जाता है, गोश्त के साथ गोश्त भी अच्छे से भुन जाता है। ये देखिए 10 मिनट हो गए हैं, मसाला और गोश्त अच्छे से भुन गया है। दो से तीन मिनट और भुनेंगे चलाते हुए ढक्कन खोल के। चलाते हुए भून लेंगे जिससे जले ना और अच्छे से भुन जाए। गोश्त अच्छे से भुन गया है, पानी डालेंगे। पानी हमें इतना डालना है कि सालन रहे और गोश्त भी अच्छे से गल जाए। चला लेंगे, थोड़ा पानी और डालेंगे। अगर आपको नान से खाना है तो सालन रखिए। अब कुकर की लीड लगा देंगे। तीन प्रेशर आने पर गैस की फ्लेम को लो कर देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। ये देखिए बन गया है। कुकर की लीड मैंने निकाल लिया है। ऊपर से धनिया पत्ती डालेंगे। धनिया पत्ती डाल के 10 मिनट के लिए ढक्कन ढक के रख देंगे। 10 मिनट हो गए हैं, प्लेट में निकालेंगे। mutton korma तैयार है, बहुत ही मज़ेदार बना है। इस तरीके से बनाइए, बिल्कुल आसान तरीके से कम टाइम में बन जाता है, सभी को बहुत पसंद आएगा। ऊपर से धनिया पत्ती डालेंगे। mutton korma तो कई तरीके से बनता है, पर यह तरीका बहुत ही आसान है, सभी को बहुत पसंद आएगा। बिल्कुल आसान तरीके से कम टाइम में मैंने बनाया है, बच्चे बड़े बूढ़े सभी को बहुत पसंद आएगा। इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मटन कोरमे की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, कमेंट्स और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिए, बिल्कुल आसान तरीके से कम टाइम में बनाया है मैंने। नान, चपाती, चावल सभी के साथ अच्छा लगेगा। कोरमा बिल्कुल गला हुआ बना है, ये देखिए बिल्कुल गला हुआ है गोश्त।